हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट मैथ्स के वीक नंबर थर्टी की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है मल्टीप्लाई एंड डिवाइड। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, the below chart shows how much salary a minister, a horse rider and a cook get in a day. नीचे जो चार्ट है ये दिखाता है कि एक मिनिस्टर को, एक हॉर्स राइडर को और एक कुक को एक दिन में कितनी सैलरी मिलती है। Find out their salary for the month of January. अब बच्चों यहाँ पर आपको जनवरी के महीने में उन्हें कितनी सैलरी मिलती है ये पता लगाना है। तो यहाँ पर पर्सन है मिनिस्टर। मिनिस्टर को एक दिन में सैलरी मिलती है one hundred ninety five rupees, horse rider को मिलती है सेवेंटी सिक्स रुपीज़ और कुक को मिलते हैं सिक्सटी फाइव रुपीज़। अब हमें बतानी है जनवरी में प्रत्येक को कितनी सैलरी मिलती है। तो बच्चों जनवरी में डेज कितने होते हैं? थर्टी वन डेज होते हैं। सैलरी ऑफ मिनिस्टर, मिनिस्टर को मिलते हैं वन हंड्रेड नाइन्टी फाइव, तो हम इसे मल्टीप्लाई कर देंगे थर्टी वन से, one hundred ninety five into thirty one. तो बच्चों कितना आंसर हुआ? तो बच्चों मल्टीप्लाई करने पर कितना आया? Six thousand forty five. It means minister की सैलरी है जनवरी की मंथ की सिक्स थाउजेंड फोर्टी फाइव रुपीज़। अब सैलरी ऑफ हॉर्स राइडर की कितनी है? सेवेंटी सिक्स रुपीज़ है। तो इसे हम थर्टी वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने पर आता है two thousand three hundred fifty six. It means उसके जनवरी के मंथ की सैलरी है two thousand three hundred fifty six. Next है सैलरी ऑफ कुक। कुक को सैलरी मिलती है वन डे की सिक्सटी फाइव रुपीज़। इसे हम थर्टी वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने पर आता है two thousand fifteen. It means cook की सैलरी है टू थाउजेंड फिफ्टीन रुपीज़। अब है question number two, solve the following questions. यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं जिन्हें आपको सॉल्व करना है। तो बच्चों यहाँ पर forty seven into nineteen, it means forty seven में नाइनटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? एट हंड्रेड नाइन्टी थ्री। तो बच्चों आप किस तरीके से करेंगे? आप इस तरीके से यहाँ फोर्टी सेवन लिखेंगे, उसके नीचे लिखेंगे नाइनटीन। अब यहाँ पर साइन लगा देंगे। अब बच्चों नाइन से सेवन में टेबल पढ़ेंगे, नाइन का सेवन टाइम, नाइन सेवन jar sixty three, sixty three का यहाँ थ्री लिखेंगे, कैरी कितने हुए सिक्स। अब नाइन का टेबल हम फोर टाइम पढ़ेंगे, नाइन फोर jar thirty six, thirty six में हम सिक्स प्लस कर देंगे, कितने हो गए फोर्टी टू। तो यहाँ लिख लेंगे फोर्टी टू। अब बच्चों यहाँ पर आप जीरो लिख सकते हैं या कुछ भी नहीं लिखेंगे या क्रॉस का निशान लगाएंगे। It means यहाँ पर आपको कोई नंबर नहीं लिखना है, तो यहाँ पर क्रॉस का निशान लगा लेंगे। अब वन से सेवन में मल्टीप्लाई करेंगे, one into seven equal seven, one into four equal four. अब बच्चों इन्हें आप प्लस कर लेंगे, यहाँ थ्री लिख लेंगे, सेवन और टू को प्लस करेंगे कितने हुए नाइन, फोर और फोर कितने हुए? एट। तो आंसर कितना हुआ? Eight hundred ninety three. अब ऐसे ही अगला सवाल करेंगे। नेक्स्ट है वन हंड्रेड एट्टी एट को मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी वन से। तो यहाँ पर आप वन हंड्रेड एट्टी एट लिख लेंगे और नाइन्टी वन नीचे लिखेंगे। अब मल्टीप्लाई करेंगे वन से एट में, वन एट ज़ार एट, फिर से एट आएगा और यहाँ वन लिखेंगे। अब नाइन का टेबल एट टाइम पढ़ेंगे। नाइन एट ज़ार सेवेंटी टू, यहाँ टू लिखेंगे, कैरी कितने हुए? सेवन। फिर से नाइन एट ज़ार कितने हुए? सेवेंटी टू, सेवेंटी टू में कितने प्लस करेंगे? सेवन, तो कितने हो गए? सेवेंटी नाइन, तो यहाँ लिखेंगे नाइन। कैरी कितने हुए? सेवन। नाइन वन ज़ार नाइन और सेवन कितने हुए? सिक्सटीन। अब इसे प्लस कर लेंगे, यहाँ एट लिख लेंगे। एट और टू कितने हुए? टेन, टेन की ज़ीरो, कैरी वन, नाइन और वन टेन, और ये वन प्लस कर लेंगे, कितने हो गए? इलेवन का वन, कैरी वन, सिक्स और वन सेवन, और यहाँ लिख लेंगे वन, कितना हुआ? Seventeen thousand one hundred eight. तो बच्चों आंसर है seventeen thousand one hundred eight. अब ऐसे ही बच्चों आप अगला सवाल करेंगे। यहाँ पर सिक्सटी थ्री से फिफ्टी सेवन में क्या करना है? मल्टीप्लाई करनी है फिफ्टी सेवन से। तो इसी तरीके से आप सिक्सटी थ्री लिखेंगे और फिफ्टी सेवन नीचे लिखेंगे। अब सेवन का टेबल थ्री टाइम पढ़ना है थ्री में, सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन का one carry two, seven six ज़ार फोर्टी टू, फोर्टी टू में टू प्लस करेंगे कितने हुए? फोर्टी फोर। अब यहाँ पर क्रॉस का निशान लगा लेंगे। फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन का फाइव कैरी वन, फाइव सिक्स ज़ार थर्टी और वन थर्टी वन। अब इन्हें प्लस कर लेंगे, वन लिखेंगे। फाइव और फोर कितने होते हैं? नाइन, फोर और वन फाइव, और यहाँ थ्री लिखेंगे। कितना आंसर हुआ? Three thousand five hundred ninety one. तो बच्चों इसका ये आंसर आएगा। अब ऐसे ही आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट बच्चों क्या करना है? टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करनी है। टू फाइव ज़ार कितने होते हैं? टेन, टेन की zero carry one, two two ज़ार फोर और वन फाइव, टू टू ज़ार फोर। अब बच्चों फिर से टू का टेबल फाइव टाइम पढ़ेंगे। टू फाइव ज़ार टेन की ज़ीरो कैरी वन, टू का फिर से टू में पढ़ेंगे, कितने हुए? फोर, टू टू ज़ार फोर और वन फाइव, फिर से टू का टू में पढ़ेंगे, कितना हुआ? फोर। अब इसे बच्चों प्लस कर लेंगे, यहाँ जीरो लिखेंगे। फाइव में जीरो प्लस करेंगे तो कितना आएगा? फाइव ही आएगा। फाइव और फोर कितने होते हैं? नाइन, और यहाँ लिखेंगे फोर। कितना आंसर हुआ? Four thousand nine hundred fifty. तो बच्चों इसका ये आंसर आएगा। आप इस तरीके से इन्हें सॉल्व करेंगे।
अब बच्चों यहाँ क्वेश्चन नंबर थ्री है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। यहाँ पर आपको क्वेश्चंस को फॉलो करना है। Sohan drinks eight glasses of water every day. Sohan रोजाना आठ गिलास पानी पीता है। How many glasses will he drink in February 2022? वह फरवरी 2020 में कितने गिलास पानी पिएगा? तो बच्चों फरवरी जो 2020 की है उसमें कितने दिन हैं फरवरी के मंथ में? 29 डेज हैं, क्योंकि 2020 जो है एक कैसा ईयर है? लीप ईयर है। तो फरवरी में कितने दिन हैं? 29। तो हम 8 को 29 से मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने पर कितना आया? 232। इट मीन्स वह फरवरी के मंथ में 232 ग्लासेस पानी पिएगा। नेक्स्ट है, how many glasses will he drink in the year of 2020। अब बताना है कि वह सन 2020 जो ईयर है उसमें कितने ग्लास पानी पिएगा यदि वह रोजाना आठ ग्लास पानी पीता है। तो बच्चों 2020 जो ईयर है वो एक लीप ईयर है और लीप ईयर में कितने डेज होते हैं? 366। तो हम क्या करेंगे, 8 से 366 में मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने पर कितना आता है? 2928। इट मीन्स वह 2020 ईयर में 2928 ग्लासेस वाटर पिएगा। अब नेक्स्ट है, 125 people live in a colony. एक कॉलोनी में 125 लोग रहते हैं and each drink 8 glasses of water in a day, और वे सभी प्रतिदिन आठ गिलास पानी पीते हैं। How much water will they drink in the year of 2022? तो वे सभी सन 2020 में कितना पानी पिएंगे? तो अभी हमने देखा कि एक व्यक्ति रोजाना आठ गिलास पानी पीता है, तो वह पूरे वर्ष में 2022 में 2928 ग्लासेस वाटर पीता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर कितनी लोग हैं, यहाँ पर लोग हैं 125, तो हम 2928 को 125 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करने पर कितना आता है? Three lakh sixty six thousand. It means 125 लोग जो है वो three lakh sixty six thousand glasses water पिएंगे। अब बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन है, Soha's heart beat 72 times in 1 minute. Soha का जो हृदय है वह एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। How many times will it beat in one hour? तो यह एक घंटे में कितनी बार धड़केगा? तो बच्चों एक घंटे में कितनी मिनट होती हैं? सिक्सटी। तो हम सेवेंटी टू को सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने पर कितना आता है? Four thousand three hundred twenty. It means उसका हार्ट जो है वो four thousand three hundred twenty times beats करेगा। अब बच्चों नेक्स्ट है how many times will it beat in one day. अब बताना है कि ये एक दिन में कितनी बार बीट करेगा। तो बच्चों एक दिन में कितने आवर्स होते हैं? Twenty four hours. तो हम क्या करेंगे, अभी हमने निकाला कि एक घंटे में कितनी बीट्स करता है, कितने टाइम। तो बच्चों four thousand three hundred twenty time. तो बच्चों यहाँ हम फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी को ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करने पर कितना आता है? One lakh three thousand six hundred eighty. It means one day में उसका जो हार्ट है वो बीट करेगा one lakh three thousand six hundred eighty times. अब यहाँ पर बच्चों क्वेश्चन है, a baby elephant drinks around twelve litre of milk every day. एक बेबी एलिफेंट जो है वो रोजाना बारह लीटर दूध पीता है। How much milk would the baby elephant drink in two years? तो दो वर्ष में वह बेबी एलिफेंट जो है कितना दूध पिएगा? तो बच्चों एक ईयर में कितने डेज होते हैं? थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव। तो हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो कितने दिन हो गए? ये हो गए बच्चों टू इयर्स के। अब वह पीता है रोजाना कितना दूध? ट्वेल्व लीटर्स। अब हम इसको ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करने पर कितना आएगा? Eight thousand seven hundred sixty. It means जो बेबी एलिफेंट है वो टू इयर्स में eight thousand seven hundred sixty litre दूध पिएगा। अब नेक्स्ट है, a baby blue whale drinks around two hundred litre of milk in one day. एक ब्लू व्हेल का जो बेबी है वो एक दिन में दो सौ लीटर दूध पीता है। How much milk would the baby blue whale drink in two hundred forty days? तो दो सौ चालीस दिन में ब्लू व्हेल जो है उसका बेबी कितना दूध पिएगा? तो इसके लिए हम क्या करेंगे बच्चों, कितना दूध पीता है एक दिन में? दो सौ लीटर। तो हम दो सौ से दो सौ चालीस में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करने पर कितना आता है? Forty eight thousand. It means वह टू हंड्रेड फोर्टी डेज में फोर्टी एट थाउजेंड लीटर दूध पिएगा। अब बच्चों यहाँ क्वेश्चन है, करुण्य बॉट थ्री फील्ड्स। करुण्य ने तीन खेत खरीदे। Find the area of all the three fields shown below. तो नीचे दिखाए गए तीनों खेतों का आपको एरिया बताना है, इट मीन्स क्षेत्रफल बताना है। तो यहाँ पर बच्चों फील्ड ए है, इसकी लेंथ और ब्रेथ है twenty eight metre and twenty seven metre. तो क्या करेंगे हम, जब कभी हम एरिया फाइंड आउट करते हैं तो जो बच्चों ब्रेथ और लेंथ होती है उसकी मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो बच्चों हम क्या करेंगे, एरिया ऑफ फील्ड ए, इसके लिए twenty eight into twenty seven equal seven hundred fifty six. It means ए फील्ड का एरिया है 756 स्क्वायर मीटर। अब नेक्स्ट फील्ड है बी, इसकी लेंथ और ब्रेथ है 12 मीटर एंड 36 मीटर। तो हम इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने पर आता है 432। तो इसका एरिया है 432 स्क्वायर मीटर। नेक्स्ट है फील्ड सी, जिसकी लेंथ और ब्रेथ है 27 मीटर एंड 19 मीटर। तो बच्चे इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने पर आता है 513। इट मीन्स इसका एरिया है 513 स्क्वायर मीटर। तो आप इस तरीके से एरिया फाइंड आउट करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर life skill insurance. Insurance means coverage by contract whereby one party undertakes to identify or guarantee another against loss by a specified contingency or peril. बीमा का अर्थ है अनुबंध द्वारा कवरेज जिसमें एक पक्ष एक निर्दिष्ट आकस्मिकता या जोखिम से होने वाले नुकसान के खिलाफ दूसरे पक्ष को क्षतिपूर्ति या गारंटी देने का वचन देता है। It is simply a means of guaranteeing protection और सेफ्टी। यह केवल सुरक्षा या सुरक्षा की गारंटी देने का एक साधन है। इन सिंपल वर्ड्स, सरल शब्दों में, insurance is a contract. Insurance एक अनुबंध है। A legal agreement between two parties, दो पक्षों के बीच एक कानूनी समझौता। That is the individual named insured and the insurance company called insurer. अर्थात बीमा बीमित व्यक्ति और बीमा कंपनी जिसे बीमाकर्ता कहा जाता है। In this agreement insurer promises to help with the losses of the insured on the happening contingency. आकस्मिक आकस्मिकता पर बीमित व्यक्ति के नुकसान में मदद करने का वादा करता है। कौन करता है? बीमाकर्ता। The insured on the other hand, दूसरी ओर बीमा धारक, pays a premium in return for the promise made by the insurer. बीमाकर्ता द्वारा दिए गए वादे के बदले में एक प्रीमियम का भुगतान करता है। बेनिफिट्स ऑफ इंश्योरेंस, बीमा के लाभ, क्या-क्या फायदे हैं? The obvious benefit of insurance is the payment of losses. बीमा का स्पष्ट लाभ नुकसान का भुगतान है। Manage cash flow uncertainty when paying capacity at the time of losses is reduced significantly. नकदी प्रवाह अनिश्चितता का प्रबंधन करता है जब नुकसान के समय भुगतान क्षमता काफ़ी कम हो जाती है। Comply with legal requirements by meeting contractual and statutory requirements also provides evidence of financial resources. संविदात्मक और वैधानिक आवश्यकताओं को पूरा करके कानूनी आवश्यकताओं का अनुपालन वित्तीय संसाधनों का प्रमाण भी प्रदान करता है।
Promotes risk control activity by providing incentives to implement a program of losing control because of policy requirements. नीतिगत आवश्यकताओं के कारण नियंत्रण खोने के कार्यक्रम को लागू करने के लिए प्रोत्साहन प्रदान करके जोखिम नियंत्रण गतिविधि को बढ़ावा देता है। The efficient use of the insured's resources, बीमित व्यक्ति के संसाधनों का कुशल उपयोग। It provides a source of investment funds, यह निवेश कोष का एक स्रोत प्रदान करता है। Insurers collects the premiums and invest those in a variety of investment vehicles. बीमाकर्ता प्रीमियम इकट्ठा करते हैं और उन्हें अलग-अलग प्रकार के निवेश वाहनों में निवेश करते हैं। Insurance is a support for the insured's credit. बीमा बीमित व्यक्ति के ऋण के लिए सहायता है। It facilitates loans to organizations and individuals by guaranteeing the lender payment at the time. यह उस समय ऋणदाता भुगतान की गारंटी देकर संगठनों और व्यक्तियों को ऋण की सुविधा देता है। When collateral for the loan is destroyed by an insured event, जब ऋण के लिए संपार्श्विक बीमाकृत घटना से नष्ट हो जाता है। हेंस, और इसीलिए reducing the uncertainty of the lender's default by the party borrowing funds, इसीलिए पार्टी द्वारा उधार लेने वाले फंड द्वारा ऋणदाता की डिफॉल्ट की अनिश्चितता को कम करना। It reduced social burden by reducing uncompensated accident victims and the uncertainty of society. यह अप्रतिदेय दुर्घटना पीड़ित और समाज की अनिश्चितता को कम करके सामाजिक बोझ को कम करता है। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.